Hello my lovely YT family, how are you? I hope आपका भी अच्छा ही चल रहा है, मैं भी ठीक ठाक ही हूँ। तो फ्रेंड्स, आज का cake है थ्री पाउंड का टू लेयर का cake, सबसे Unique डिजाइन केक है। तो आज का cake का डिज़ाइन देखने के लिए, पूरा डेकोरेशन देखने के लिए पूरा वीडियो में बने रहिए, वीडियो स्किप मत कीजिए, पूरा वीडियो को वॉच कीजिए ताकि इस वीडियो में आपको बहुत कुछ नया नॉलेज देने वाला हो। तो चलिए मेन वीडियो को स्टार्ट करती हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ मैंने दो दो बेस बना के रखा था क्योंकि आज का cake है टू लेयर का cake. तो पहले वाला बेस को मैंने फाइव लेयर में काट लिया और सेकेंड बेस को मैंने फाइव लेयर में काट लूँगी, सेम लेयर करके दोनों बेस को पहले लेयर कटिंग कर लूँगी क्योंकि ये सेम आप जब लेयर cake बनाओगे ना सेम हाइट रखना चाहिए ताकि जो cake का लुक है ना बहुत ही ब्यूटीफुल दिखे और बहुत ही प्रेटी दिखे। तो इसलिए आप लेयर cake बनाइए तो लायर लायर नीचे वाला नया बेस ऊपर वाला बेस हाइट एक रखना चाहिए। तो फ्रेंड्स देखिए, मैंने एक बेस को बनाया था सेवन इंच मोल्ड में, हाइट वाला जो cake टिन है वही मैं बनाया था और एक को बनाया था फोर इंच मोल्ड में। तो देखिए मैंने बेस को नॉर्मल वाटर से पहले सोक कर लिया और अभी लेयर क्रम कोट करूँगी। फाइव लेयर को सेम प्रोसेस करके पहले क्रम कोट कर लूँगी। इस, इसमें कोई फ्लेवर वगैरह नहीं ऐड करूँगी क्योंकि कस्टमर ने कहा उसको फ्लेवर नहीं चाहिए, सिंपल वेनिला cake चाहिए। तो ही हिसाब से पहले मैंने क्रम कोट कर लूँगी, कोई फ्लेवर वगैरह नहीं ऐड किया, मलास का जो क्रास है वो भी नहीं ऐड किया। तो देखते रहिए पूरा वीडियो को। वीडियो तो देखती हो ना फ्रेंड्स, स्किप करके करके स्किप करने से क्या होता है, जो मेन मेन पार्ट होता है ना, main main tips and tricks होता है वो सारा आपने मिस कर देती है। तो इसलिए पूरा वीडियो को देखना चाहिए, आपको सीख आपको कुछ सीखना चाहिए तो पूरा वीडियो को वॉच करना चाहिए। तो फ्रेंड्स देखिए, क्रम कोट करने के बाद मैंने दोनों cake को रखा था फ्रिज में ताकि अच्छी तरीके से क्रीम यानी कि जो cake का स्पॉन्ज है वो सारा अच्छी तरीके से सेट होने दिया था। अभी निकाल करके करना है फाइनल फाइनल फिनिशिंग, मतलब फाइनल आइसिंग। तो देखिए प्लेट नाइफ से मैंने सारा cake में क्रीम पहले लगा लिया था। अभी कम क्रेपर घुमा के जितना एक्स्ट्रा क्रीम लगा था cake में वो सारा निकाल दूंगी और सारा cake में क्रीम एक बराबर हो जाएगा। यही बिगिनर्स के लिए बहुत ही हेल्पफुल टिप्स है फ्रेंड्स। आप बिगिनर्स हो तो आपको क्या करना है, आइसिंग करने के वक्त, क्रम कोट करने के बाद पाइपिंग बैग में क्रीम डालना है और सारा cake में क्रीम कवर करना है। देखिए मैं जिस तरीका करके फोल्ड लाइन बना रही हूँ उस तरीका करके सारा cake में आप पहले क्रीम लगा लीजिएगा, बाद में क्रेपर को घुमाएगा। देखिएगा आपका जो फाइनल फिनिशिंग है कितना बढ़िया सा फिनिशिंग फटाफट आ जाएगा।
देखिए यह मैंने फोल्ड लाइन भी बना लिया अच्छे तरीके से फिनिशिंग करने के बाद। अभी यह देखिए मैंने ब्रश से लगा रही हूँ जो गोल्डन डस्ट है। गोल्डन डस्ट के साथ मैंने मिला लिया था जो लिक्विड इवापोरेक्स है। इवापोरेक्स आप चाहे तो नींबू का जूस मिला के भी लिक्विड बना सकती हो गोल्डन डस्ट को। तो देखिए मैंने सारा cake में गोल्डन जो मैंने लिक्विड डस्ट को लिक्विड बना है सारा फोल्ड लाइन में लगा लूँगी। तो दोनों cake को मैंने सेम प्रोसेस करके बनाया और अभी देखिए एक के ऊपर एक को मैंने किस तरीका करके बिठाया। और यही देखिए मैंने स्टिक वगैरह <laughs> बिना दे के भी के ऊपर का cake में आ, सेट करना चाहती थी, लेकिन इस देना पड़ेगा। थोड़ी सी हाइट है, थोड़ी सी वेट का cake है और इसलिए हमको जब काम करना है सारा सोच समझ के करना है ताकि cake में कोई दिक्कत ना आए, कोई प्रॉब्लम ना आए। तो इसलिए देखिए कितना क्यूट दिख रही हो ना। और देखिए यह मैंने ढेर सारा फोंडेंट से रोज़ फ्लावर बना के रखा था, मतलब ड्राई होने दिया था। बहुत ही इजी प्रोसेस से मैंने Fondant फ्लावर बनाती हूँ। आपको रेसिपी चाहिए तो मैं ज़रूर दे दूँगी, इस, इसका प्रोसेस आपको सिखाऊंगी। तो फ्रेंड्स चैनल पे नए हैं तो ज़रूर Subscribe करना और Subscribe पर जो बेल आइकन है इसको ज़रूर दबाना ताकि इस तरह का आने वाला हर नया वीडियो सबसे पहले आपको देखने मिलेंगे। और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करना ताकि जब मैं वीडियो अपलोड दूंगी सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक शेयर करना। देखिए मैं सारा Fondant रोज़ को लगा लिया, एक बना दिया, बना लिया था white fondant रोज़ और एक बना लिया था ब्लू। तो देखिए यही है cake का फाइनल लुक। आपको कैसे लगा ज़रूर प्यारे प्यारे कमेंट करके बताइएगा। और फिर मिलेंगे और एक न्यू डिज़ाइन न्यू वीडियो लेके। तब तक के लिए bye bye, thank you for watching. जय हिंद, जय भारत। देखिए कितना खिला खिला रोज़ बनाया था मैंने Fondant से। इस रोज़ को आपको चाहिए तो ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। Bye bye.